ओम शांति। बहुत बहुत प्यार से आज प्राणेश्वर बाप दादा का मधुर महावाक्य 26 फरवरी 2024 का प्यारे बाप दादा का महावाक्य हम सभी सुनेंगे। मीठे बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, टीचर विदेही है, इसलिए याद की मेहनत करनी है। शिव बाबा सुप्रीम टीचर क्या है? विदेही है, बिना देह का है, इसलिए याद की मेहनत अवश्य करनी है। याद करते करते जब इम्तिहान पूरा होगा तब तुम बच्चे घर जाएंगे। कौन सा घर? परमधाम घर जाएंगे, अपना घर जाएंगे, आत्मा का घर जाएंगे, बाबा के पास जाएंगे, परमधाम। मीठे बाबा आज प्रश्न कर रहे हैं, बच्चों को याद में रहने की मेहनत करनी है, किस धोखे में कभी भी नहीं आना। सभी ब्रह्मावत्सों को बाबा की याद में रहने की मेहनत करनी है। किस धोखे में बाबा कहते तुम्हें कभी भी नहीं आना। उत्तर आज प्यारे बाबा दे रहे हैं, आत्मा का साक्षात्कार हुआ, झिलमिल देखी, इससे कोई फायदा नहीं। ऐसे नहीं कि साक्षात्कार से या बाबा की दृष्टि पड़ने से कोई पाप तुम्हारे नष्ट हो जाएंगे, कट जाएंगे या मुक्ति मिल जाएगी तुम्हें, नहीं, यह तो और ही धोखे में रह जाएंगे। याद की मेहनत करो, मेहनत से ही तुम कर्मातीत अवस्था प्राप्त करेंगे। ऐसे नहीं बाबा दृष्टि देंगे तो तुम पावन बन जाएंगे। बाबा कहते नहीं, इसमें मेहनत अवश्य चाहिए। सबसे सूक्ष्म माया ये भी है कि आत्मा का साक्षात्कार हो जाए, आत्मा को हम देख लिए या आत्म अनुभूति कर लिए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम्हारा जन्म जन्मांतर का विकर्म पाप कर्म भस्म हो गया, बिल्कुल नहीं। ऐसे धोखे में नहीं रहना। आज बाबा इसको धोखा बोल रहे हैं। अब हम सभी सुनेंगे आज की गीता ज्ञान मुरली का धारणा के लिए मुख्य सार।
पहली मुख्य पॉइंट्स है, स्वदर्शन चक्र को धारण कर अपने पापों को भस्म करना। स्वदर्शन चक्र को धारण कर अपने पापों को भस्म करना है। संभाल करो, कर्मेंद्रियों से कोई भी पाप कर्म ना हो। कर्मेंद्रियों से कोई भी पाप कर्म ना हो। कर्मातीत बनने की स्वयं मेहनत करो। कर्मेंद्रियों से कोई भी कर्मेंद्रियों से विकर्म ना हो, पाप कर्म ना हो, बाबा कह रहे हैं। दूसरी मुख्य पॉइंट है, साक्षात्कार की आस नहीं रखनी है। साक्षात्कार की आस नहीं रखनी है। साक्षात्कार करने से मुक्ति नहीं मिलती है। पाप तुम्हारे नहीं कटेंगे। साक्षात्कार से ज़्यादा फायदा नहीं है, बाबा बोले। जंग तुम्हारी तब निकलेगी जब बाप और नॉलेज को याद करेंगे। आत्मा से जंग, पाप कर्म, विकर्म तब निकलेगी, भस्म होगा जब योग अग्नि, जब ज्ञान और योग से, ये ज्ञान और योग में रहेंगे। ज्ञान चिंतन में रहना है और योग युक्त रहना है, माना ज्ञान युक्त योग अवस्था। आज सदगुरु शिव बाबा वरदान दे रहे चेहरे द्वारा सर्वश्रेष्ठ प्राप्तियों का अनुभव कराने वाले हैं। चेहरे द्वारा सर्वश्रेष्ठ प्राप्तियों का अनुभव कराने वाले हैं। सर्व प्राप्ति संपन्न भव, सर्व प्राप्ति संपन्न भव। विस्तार मीठे बाबा सुना रहे हैं। संगम युग पर आप ब्राह्मण आत्माओं को वरदान है। जो ब्राह्मण आत्मा है, जो संपूर्ण नियम और मर्यादा को फॉलो करते हैं, जो ब्रह्मा बाप को फॉलो करते, वही सच्चे ब्राह्मण हैं। संगम युग पर आप ब्राह्मणों को यह वरदान है, सर्व प्राप्ति संपन्न भव। ऐसी वरदानी आत्मा को मेहनत नहीं करनी पड़ती है। ऐसी वरदानी आत्मा जो सर्व प्राप्ति संपन्न है, उन्हें मेहनत नहीं करनी पड़ती है। उनके चेहरे की चमक बताती है कि इन्होंने कुछ पाया है। यह प्राप्ति स्वरूप आत्माएँ हैं। कोई कोई बच्चों के चेहरे को देखकर लोग कहते हैं, ऊँची मंजिल है, इन्होंने त्याग बहुत ऊँचा किया है। त्याग ही दिखाई देता है, लेकिन भाग्य नहीं। जब सर्व प्राप्तियों के नशे में रहा, अपना भाग्य दिखाओ। बाबा कह रहे, जब सर्व प्राप्तियों के नशे में रह करके अपना भाग्य दिखाओ तो सहज सभी को आकर्षित कर सकेंगे, सहज ही सभी आत्माएँ आकर्षित हो करके आएँगे। सहज ही आकर्षित होकर के आएँगे। कब? जब सर्व प्राप्तियों से, जब सर्व प्राप्तियों के नशे में संपन्न रहते हैं, अपना भाग्य हम दूसरी आत्माओं को दिखाते हैं। सभी आत्माओं को ये अनुभूति होना चाहिए कि आत्माएँ बहुत कुछ प्राप्त की हैं, है ना? बहुत सुंदर प्यारे बाबा का ये वरदान आज का स्लोगन है। जहाँ उमंग उत्साह है और एक मत का संगठन है, जहाँ उमंग उत्साह और एक मत का संगठन है, वहाँ सफलता समाई हुई है। जहाँ उमंग उत्साह और एक मत का संगठन है, वहाँ बाबा कहते सफलता तुम्हारे लिए समाई हुई है। बहुत बहुत प्यारे बाप दादा का पद्मा पदम गुणा शुक्रिया। जितना प्यार से स्नेह से हम आत्माओं को शिक्षा दिए, तो सारा दिन इसी श्रेष्ठ सम्मान में रहना, श्रेष्ठ नशे में रहना है। हम आत्मा परमात्मा बाप से सर्वस्व प्राप्ति कर चुके हैं। पाना था सो पा लिया, बाकी कुछ नहीं रहा। पाना था सो पा लिया, बाकी कुछ नहीं रहा। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति। मेरा मीठा प्यारा शिव बाबा।